नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। आज हम आपके समक्ष अहिंसायाः जयः षोडशः पाठः संस्कृत निधि कक्षा छः की जो पाठ है उसको लेकर उपस्थित हुई हूँ। तो हम देखेंगे पाठ को। पुरा कौशल देशे एकः भीषणः दस्युः अवसत। प्राचीन काल में कौशल देश में एक भयंकर डाकू रहता था। दस्यु होता है डाकू। तस्य नाम अंगुलीमालः आसीत्। उसका नाम अंगुलीमाल था। लोकानाम लुंठनम हननम च तस्य दैनिक कृत्यम। लोगों को लूटना और उन्हें मार देना उसका दैनिक कृत्य था। क्या था? लोगों को लूटना और मारना उसका दैनिक। असौ यान हंतिम स्मः तेषाम अंगुली छित्वा ताभि ताभि मालां विरच्य कंठे अधारयत। असौ उन सब की हंती मार करके उनकी उंगलियों को छितवा काट करके ताभी उनकी माला विरच्य बना करके कंठे गले में आधारित धारण कर लेता था। क्या करता था वो? जिनको मारता था, काट देता था, उसकी उंगली काट कर उसकी माला बनाकर गले में धारण करता था। इसलिए अतः तस्य अंगुलीमाला इति नामना ख्याति जाता। इसलिए उसकी अंगुली नाम, अंगुलीमाल नाम के से ख्याति यानी प्रसिद्धि हुई। प्रसिद्धि दो प्रकार से होती है, अच्छे कामों से और गलत कामों से। अंगुलीमालस्य अंगुलीमालस्य दुष्कृत्यै प्रजा अति दुखिता आसीत्। अंगुलीमाल के का दुष्कर्म यानी गलत कामों की वजह से प्रजा बहुत दुखी थी। राजा प्रसेनजीत क्या था? राजा प्रसेनजीतस्य क्रूर कृत्येन भ्रंशः कष्टम प्राप्नोत्। जो राजा प्रसेनजीत को भी इसके क्रूर कार्यों से अधिक क्रूर कार्यों की वजह से बहुत दुख होता था। राजा तस्य निग्रहेण बहु प्रायात सैन्यबलं च प्रेषयत् परम असफल परम सफल्यम न लभवत। मतलब उन्होंने क्या किया कि <clears throat> राजा ने उसे पकड़ने के लिए बहुत प्रयत्न किया। क्या किया राजा ने? तस्य निग्रहण बहु प्रयत्न, उसको पकड़ने के लिए बहुत प्रयास किया। सैन्य बलम यानी सैनिकों को भेजा प्रेषित पकड़ने के लिए, परंतु सफल नहीं हुए। भगवतो बुद्धस्य शिष्यः प्रसेनजितः तद विषये बुद्धम निवेदयत। भगवत जो थे, भगवान बुद्ध के शिष्य प्रसेनजीत ने उस विषय में बुद्ध से निवेदन किया। बुद्ध बुद्धः तदानीम अंगुलीमालस्य समक्षं धर्म उपदेष्टुं गतः।
ये क्या है? धर्म उपदेशुम गतः। क्या किया उन्होंने? बुद्ध वहाँ अंगुलीमाल के सामने उपदेश देने गए। फिर क्या हुआ? सह बुद्धम आलोक्य क्रूरतया हंतुम अधावत। और वो बुद्ध को देखकर क्रूरता के साथ हंतुम मारने के लिए दौड़ा। बुद्धा स्व तपोबलम ज्ञान प्रकाशयत। बुद्ध ने अपने तपोबल से ज्ञान का प्रकाश उसके अंदर डाला। यानी क्या किया उन्होंने? उसके अंदर देखा, तपोबल जो होता है ना कि बड़ों को देख करके जो बुद्धिमान योगी होते हैं उनका प्रकाश उसके ऊपर आया। उससे क्या हुआ? बुद्ध से करुणा द्रव भाव करुणा द्रव भावम विलोक्य चकित अभवत अभूत तथा बुद्धस्य समक्षावनभूत अभवत सक्षम अवनोत अभवत। बुद्ध उसमें क्या हुआ? इसके बाद उसने देखकर चकित हुआ, उसके सामने परोपकार के लिए मतलब ध्यान से सुनिएगा, इसको फिर से कर लेते हैं। बुद्ध से करु, बुद्ध ने उसके करुणा करुणा द्रव भाव उसके अंदर बिलोक देख करके चकित हुए। बुद्ध से समक्षवान अभवत, उसके समक्ष वो गया। समक्षवान अवत भवत, उसके समक्ष वो गया। फिर बुद्ध के प्रभाव से उसका ज्ञान, आगे जो अज्ञान था वो नष्ट हो गया। फिर क्या हुआ? बुद्ध धर्मस्य परिहत प्रेषणा, बुध तदा धर्मस्य परहितस्य प्रेमणः करुणाया च शिक्षां ता अपाठयत। क्या क्या उन्होंने बताया इसको? बुद्ध ने उनको शिक्षा दी कि परहित, दूसरों का हित करना, प्रेम, करुणा और शिक्षा की पाठ पढ़ाया। बुद्ध से उपदेश प्रभावात अंगुलीमालस्य अज्ञान अंधकारा नष्ट। बुद्ध के उपदेश से अंगुलीमाल का अंधकार जो नष्ट हुआ। सा अंगुलीमालाम मालाम छित्वा खड़कम प्रक्षिपत। फिर क्या किया उसने? अंगुलीमाल ने अपनी जो माला पहन रखी थी छित्वा निकाल करके और उसको फेंक दिया और ये खड़कम यानी तलवार भी फेंक दी। सा पर पीड़नम हिंसा चा परित्यज दयाभाव प्राप्नोत। उसने दूसरों को मारने का छोड़कर दया भाव को अपनाया। बुद्ध से सह शिष्य अभवत और वो बुद्ध का शिष्य बन गया। एवं हिंसायाम अहिंसया विजय अभवत। फिर क्या हुआ कि इससे हिंसा पर अहिंसा की विजय हुई। कैसे हुई? इस कहानी से शिक्षा मिली कि वो इतना मारने वाला था, लेकिन बुद्ध जी के संपर्क में आकर उसने सब कुछ छोड़ दिया और वो अहिंसावादी बन गया। तो देखिए, पुरा प्राचीन भीषण भयंकर दस्यु डाकू लोकानाम जानता असौ वह लुंठम लूटना स्म हंतिम स्म मारता था उंगली। तो ये बहुत सारे इसमें से ये शब्दार्थ हैं। जब हम पाठ को पढ़ते हैं तो इनकी सहायता हम लोग लेकर के पाठ को आगे बढ़ा सकते हैं। अब इसमें क्या है, एक पदेन उतरत।
अब कौशल देशे कः दस्यु आसीत्? अंगुलीमालः। कहा की जगह केवल अंगुलीमाला लिखना। कौशल देशे अंगुलीमालः दस्यु आसीत्। अंगुलीमालः स दुष्कृत्य के दुखिता आसीत्? कौन दुखी हुआ था? प्रजा। कस्य उपदेश प्रभावात् अंगुलीमालस्य अंधकारः नष्टः अभवत्? बुद्धस्य। अंगुलीमालः अंगुलीमालः हिंसा परित्यज्य का भावम दयाभावम। ये सब हमारी पुस्तक में पीछे लिखे हुए हैं। और इसके बाद देखिए वाक्य को पूरा करना। लोकानाम, ये मैं यहाँ लिख रही थी लुंठम हनम च तस्य, तो लोकानाम लुंठम हनन च तस्य कृत्यम। बुधस्तदा बुध तदा धर्मस्य परहितस्य प्रेमणः करुणाश्च च दात। ठीक है, बुधस्य उपदेश प्रभावात् शिक्षां च अंगुलीमालस्य अंधकारस्य नष्टः। सा परपीड़नं हिंसा च परित्यज्य दयाभाव प्राप्नोत्। ये इसमें अब इसके बाद अगला प्रश्न है, ये वाक्य पूरे करने रिक्त स्थान है। मंजूषा पदानि चित्वा वाक्यानि पूरयत। रमा विद्यालयात् पठित्वा आगच्छति, वहीदा चित्रं दृष्ट्वा हसति, बालकः कथा श्रुत्वा शेते, मोहना दुग्धं पीत्वा क्रीडति, पक्षिणा तृणं मीत्वा उत्पन्न। इसमें सारे शब्द दे रखे हैं, बस भरना। पीत्वा उत्पत्ति, मित्वा लिखा हुआ है, ये नित्वा है। उत्पत्ति वर्ग दुर्गणाम त्यक्त्वा सन्मार्गे चलामः। तो इनको भर के ये ही सारे हैं। पठित्वा इसी में से लिया गया है, दृष्टवा भी इसी में से लिया, सारे इसी में से हैं, तो इसको पूरा हो गया। अब अगला है जो हमारा, इसमें है संधि विच्छेद करनी है। प्रजातीव का प्रजाधन अतीव, अज्ञान अंधकार, अज्ञान धन अंधकार। जब हम कोई चीज़ संस्कृत में नहीं पढ़ता है तो उसको हम लोग संधि विच्छेद करके आराम से इसको पढ़ सकते हैं। करुणा द्रव भावम, करुणा धन आर्द्र भावम, बुधस्तदा बुधाधन तदा। अब हम ये देखिए, ये एक चक्र है, इस चक्र में बहुत सारे शब्द दिए हुए, इन शब्दों को मिलाकर के हमें एक पूरा वाक्य बनाना है। जैसे रंभा जया आरती चा आसने उपविश्य, है ना, इस तरह से वयम पुस्तकम आदाय पठामः, इसमें उपविश्य और फिर इसके बाद अपठन आएगा, पठाम आएगा, पठा, इस तरह से हम इसको पूरे बना। अब शिष्या जलम आनीय, फिर क्या होगा, पठ होगा। जैसे ता छात्रम पदम विरच्य, अब इसकी इसी तरह से सारे वाक्य बनाने। तो हमने इसमें से वयम पुस्तकम आदाय पठामः, रमा जया आरती चा आसने उपविश्य, ये देखिए रमा जया उपविश्य अपठन। अब है वयम सर्वे प्रार्थना कृत्वा पठामः, वयम सर्वे, ये वयम वाला कहाँ, ये वयम सर्वे प्रार्थना कृत्वा पठः।
ठीक है, अब है शिष्या जलम आनीय अपठन। शिष्या जलम कहाँ है? शिष्य, शिष्या जलम आनीय अपठन, ठीक है। ता छात्रा पदम विरच्य अपठन, ता छात्रा विरच्य अपठन। तो इस तरह से हमारे ये पूरे वाक्य इसमें हमने बना लिए। तो इसके पश्चात अब ये लास्ट में है कि पाठात क्रियापदानि, पाठात क्रियापदानि चित्वा लिखा, जैसे आसीत, अवसत, अधरत, इस तरह से और भी अन्य वाक्य बनाने हैं। तो हमारा से ये सोलहवां पाठ संस्कृत निधि कक्षा छः का पूरा होता है।